राम नाम जपना, पराया माल अपना। और याद रखिए दोस्तों, जब पराया माल अपना है तो उस पराया माल की कदर भी करना सीखिए। आप ठन ठन गोपाल मत हो जाइए। हेलो एवरीवन, मैं हूं Jayesh Rajgor और स्वागत है आप सभी का इस नए इंटरेस्टिंग यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों, हम पढ़ रहे हैं class 12th का ocm new syllabus और ये है chapter number 6, social responsibility of business का एक और महत्वपूर्ण वीडियो। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे once again responsibility of business houses towards investors. पिछले वीडियो में हमने ओनर्स के प्रति और साथ ही साथ हमने उससे पहले के वीडियो में नीड क्या है सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की वो जाना था। आज का ये वीडियो बड़ा ही खास है क्योंकि यार पैसा लगाने वाले जो लोग होते हैं ना, उनके प्रति भी बिजनेस हाउसेस की कुछ ना कुछ जिम्मेदारियां होती हैं। वही जिम्मेदारियां आज हम समझने वाले हैं। बेसिकली कुल मिलाकर के चैप्टर की बात करें तो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी सामाजिक उत्तरदायित्व, उनका कर्तव्य, किनका? बिजनेस हाउसेस का, कॉर्पोरेट्स का। यही एक एक कड़ी के तौर पर हम इस चैप्टर में सीख रहे हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो जरूर से सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, क्योंकि यहां आपको लगातार ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलते रहेंगे। साथ ही साथ हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना ना भूलें, क्योंकि यहां पर आपको ढेर सारे पीडीएफ नोट्स, आईएमपी क्वेश्चंस वगैरह मिलते रहेंगे, अलग अलग सब्जेक्ट्स के वीडियो नोटिफिकेशन भी आते रहेंगे। तो जरूर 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 Telegram channel sky education official से जुड़ जाएगा। Also you can download our app Sky Education from Play Store, जहां पर हम जल्दी लाइव सेशंस लेने वाले हैं एब्सोल्युटली फ्री। ज्वाइन कीजिए हमारा सुपरस्टार बैच। जी हां, आप ही हैं सुपरस्टार, क्योंकि आप ही को करना है एग्जाम में चमत्कार। तो सुपरस्टार बैच एब्सोल्युटली फ्री है, बैच कोड है सुपरस्टार 23। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि मैंने कहा, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी जिम्मेदारियों का ही लेखा जोखा है। किसकी जिम्मेदारियां? तो भाई बिजनेस हाउसेस की जिम्मेदारियां हैं। These are responsibilities of business, which implies the obligation of the management of business enterprise to protect the interest of the society, to protect the interest of the society, protect the interest of the society, protect the interest of the society. यानी समाज से आप पैसे कमा रहे हैं तो समाज के प्रति भी आपका कर्तव्य है, आपका उत्तरदायित्व है, उसी के बारे में ये चैप्टर है। दोस्तों, no business exist in isolation, कोई भी बिजनेस अकेले तो नहीं चल सकता। हर सोसाइटी का जो पार्ट है वो कंट्रीब्यूट करता है बिजनेस के सक्सेस में। आज टाटा, बिरला, अंबानी को देश ने अमीर बनाया तो देश का भी बहुत बड़ा योगदान है। डेफिनेटली आज वो इतने बड़े पावरफुल पावर हाउसेस हो चुके हैं, करोड़ों अरबों रुपए कमा रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं समाज के प्रति कर्तव्य दायित्व तो हमेशा बिजनेस हाउसेस का बनता ही है। दोस्तों, आज का जो वीडियो है हमारा वो भी इसी के बारे में है, क्योंकि ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग होती है, डिफरेंट इंटरेस्ट ग्रुप्स के लिए। Business cannot function in isolation. It depends upon the society for its input and output. It is conducted with the help of various interest groups, जैसे कि investors, owners, employees. तो आज अपन बात करने वाले हैं इन्वेस्टर्स की, जो पैसा लगाते हैं बिजनेस में।
जो शेयर्स वगैरह खरीदते हैं बिजनेस का, जो कैपिटल प्रोवाइड करते हैं, फिर वो वर्किंग कैपिटल हो या फिक्स्ड कैपिटल हो, तो इन्वेस्टर के प्रति जो आपको पैसा दे रहा है उसके प्रति तो आपकी जिम्मेदारी बहुत जबरदस्त बनती है। And that is what this answer is all about. Interest of all these should be balanced and properly protected. चलिए आज के क्वेश्चन पे नजर डालते हैं। आज का क्वेश्चन बड़ा ही जबरदस्त है। आज का क्वेश्चन है Responsibilities Towards Investors. और दोस्तों कुल मिलाकर के छह पॉइंट का सिंपल सा answer, mister HP, mister HP, mister HP, mister HP. Investors के प्रति बिजनेस हाउसेस का ये है रिस्पॉन्सिबिलिटी। क्या है? तो सबसे पहले मेंटेन Transparency. भाई इन्वेस्टर्स से कुछ छुपाइए मत। मेंटेन Solvency and Prestige, कंगाल मत हो जाइएगा, पैसे डुबा दोगे दूसरों के, तो भाई सॉल्वेंट रहिएगा, Prestige का सवाल है। Then Return On Investment देना जरूरी है। Handling Grievances, जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो सॉल्व करना जरूरी है। Proper Conduct Of Meetings, time to time meetings लेकर के इन्वेस्टर्स को समझाते रहना जरूरी है कि क्या चल रहा है कंपनी में। Then Proper Disclosure Of Information, सारी जानकारी पारदर्शी तरीके से एकदम क्रिस्टल क्लियर इन्वेस्टर्स को मिल जानी चाहिए। तो इन्वेस्टर्स के प्रति ये छह पॉइंट्स हैं। चलिए बारीकी से हर पॉइंट को समझ लेते हैं। जी हाँ, सबसे पहले पॉइंट की बात करूं यहां तो पहला ही पॉइंट निकल करके इधर आता है दोस्तों, मेंटेन Transparency. वो बिजनेस हाउस या वो बिजनेसमैन कभी आगे नहीं बढ़ सकता जो कुछ छुपा रहा है। अगर आप अपने इन्वेस्टर से कुछ छुपा रहे हैं, मतलब आप या तो कुछ बहुत बड़ा घोटाला करने वाले हैं, या तो आप चाहते ही नहीं कि इन्वेस्टर को मुनाफा मिले, प्रॉफिट मिले, आपने बस उसके पैसे यूज कर लिए, अब आपको उससे मतलब नहीं है। तो ऐसी चीज कभी सफलता हासिल नहीं करती। आपको याद रखना है कि आपकी जिम्मेदारी है कि जिसने आपके ऊपर भरोसा करके पैसा लगाया है, जिसने इन्वेस्टमेंट किया है, उस इन्वेस्टर को यार पूरा Transparency मिलना चाहिए। उसको पता होना चाहिए कि आप किस दिशा में काम कर रहे हैं, गोल्स क्या हैं, कैसे अचीव होंगे और किस तरह से आप उन्हें मुनाफा देंगे। सिंपल सी बात है, investors provide long term capital as well as working capital also to run the business efficiently. So it should maintain high degree of transparency in its operation. तो बहुत जरूरी है Transparency, मतलब क्रिस्टल क्लियर रहना, ट्रांसपेरेंट रहना, पारदर्शिता होनी ही चाहिए, क्लियर होना चाहिए, कुछ भी छुपा के नहीं होना चाहिए। ये पहला पॉइंट। दूसरे पॉइंट की बात करें तो मेंटेन Solvency and Prestige. जी हाँ दोस्तों, राम नाम जपना पराया माल अपना। और याद रखिए दोस्तों, जब पराया माल अपना है तो उस पराया माल की कदर भी करना सीखिए। आप ठन ठन गोपाल मत हो जाइए। बहुत जरूरी है दोस्तों कि आप सॉल्वेंट बने रहें। आप बिजनेस को इस तरह से कंडक्ट करें कि आप कंगाल ना हो जाए। कहीं ना कहीं Solvency रहेगी तो Prestige बना रहेगा, इन्वेस्टर्स को भी पैसा रिटर्न मिलते रहेंगे। Yes, business should maintain sound financial position, solvency, prestige and goodwill to satisfy investors. Investors को अगर सेटिस्फाई करना है तो Solvency होनी चाहिए, पैसा होना चाहिए अकाउंट के अंदर। अगर आप कंगाल होते जा रहे हैं तो इन्वेस्टर्स भी कंगाल हो जाएंगे आपके चक्कर में। Business should take continuous efforts, should take continuous efforts for research, innovation and expansion program. बड़ी सिंपल सी बात है, नए नए इनोवेशंस करते रहिए, एक्सपांशन के लिए आइडिया सोचते रहिए और इस तरह से क्रिएटिवली आप जो हैं सॉल्वेंट भी बने रहेंगे, इन्वेस्टर्स की Prestige और गुडविल कंपनी की बनाए रख पाएंगे। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट दो एम हमने पढ़े मिस्टर एचपी के अंदर, maintain transparency and maintain solvency and prestige. बढ़ते हैं आगे दोस्तों, अगला पॉइंट है Return On Investment. किसको अच्छा लगेगा, किसको अच्छा लगेगा अगर पैसा कहीं इन्वेस्ट किया और वहां से कोई फायदा ही नहीं हो रहा है, सब नाराज हो जाएंगे। हर एक इन्वेस्टर को इन्वेस्टमेंट पे रिटर्न्स की उम्मीद तो होती ही है। वो चाहता है कि यार मैंने दो लाख रुपए लगाया ना तो दो लाख पचास हजार तो बने, बीस हजार तो बने ऊपर, कुछ तो एक्स्ट्रा बने, कुछ तो रिटर्न आए मेरे इन्वेस्टमेंट का, वही तो उसका फायदा है, इसलिए तो वो इन्वेस्ट कर रहा है। And that is why investors invest their money in business and accept risk factor. वो रिस्क उठा रहे हैं। They should get fair returns on investment regularly in form of interest. कम से कम ब्याज के रूप में उन्हें जो है मुनाफा मिलना चाहिए, ब्याज के रूप में उन्हें जो है रिटर्न्स मिलने चाहिए। Following points should be considered. एक तो फेयर रिटर्न्स दो उनको, ऐसा नहीं कि कभी कम दे रहे हो बहुत ज्यादा। दूसरा सेफ्टी होनी चाहिए उनके इन्वेस्टमेंट की, और तीसरा स्टेडी अप्रिसिएशन Of Business. कहीं ना कहीं बिजनेस को ग्रो करता हुआ देख, आगे जाकर के उनके रिटर्न्स में भी अप्रिसिएशन होना चाहिए। ये तीन चीजें हमेशा रिटर्न्स में ध्यान रखनी है। क्या क्या ध्यान रखना है? सबसे पहला फेयर रिटर्न्स होने चाहिए, दूसरा सेफ्टी होनी चाहिए इन्वेस्टमेंट में, और तीसरा स्टेडी अप्रिसिएशन होना चाहिए। यार मतलब धीरे धीरे ही सही पैसे बढ़ के वापस मिले तो मजा आ जाएगा दोस्तों। इस तरह से हर इन्वेस्टर हैप्पी रहेगा, सेटिस्फाइड रहेगा, खुश रहेगा और और सपोर्ट करेगा और हेल्प करेगा बिजनेस को बढ़ाने में। तो ये तीन पॉइंट्स हमने पढ़े दोस्तों। क्वेश्चन है Responsibilities of Business towards investor, answer का नाम है मिस्टर एचपी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, एच से Handling Grievances. जी हाँ, Handling Grievances की बात करें यहाँ पर तो प्रॉब्लम्स होते हैं कई बार। कंपनी को इन्वेस्टर के जो Grievances है ना उसे सॉल्व ठीक से करना चाहिए। There should be effective methodology for this. अगर आप इन्वेस्टर की सुन ही नहीं रहे हैं, उनके जो प्रॉब्लम्स हैं उन्हें समझ ही नहीं रहे हैं, शेयर होल्डर्स क्या बोलना चाहते हैं वो नहीं समझ रहे हैं आप, तो फिर कंपनी से भरोसा उठ जाएगा उनका। बहुत जरूरी है उनके Grievances को, ग्रीवियंस यानी प्रॉब्लम्स, त्यांचे जे काही प्रॉब्लम्स असतील त्यांना तुम्ही नीट ऐका आणि त्याचं समाधान करा। All queries regarding any other issue must be answered in a satisfactory way. ऐसा समाधान उन्हें दीजिए कि वो सेटिस्फाई हो और इन्वेस्ट करके खुश महसूस करें, सिक्योर्ड महसूस करें, प्रॉफिट मिलेगा ये समझ पाएं, वरना वो ल-, उनको लगेगा कि यार डूब गया पैसा, गलत जगह इन्वेस्ट कर दिया, ये लोग तो यार प्रॉब्लम सुनते भी नहीं है। तो ये नहीं होना चाहिए, ध्यान रखना है। आखिर में पी से Proper Conduct Of Meetings, HP के अंदर पी से Proper Conduct Of Meetings. ऐसी ऑर्गेनाइजेशन, ऐसी संस्था का, अ, गुडविल डाउन हो जाता है जो रेगुलर मीटिंग्स कंडक्ट ना करे और मीटिंग्स कंडक्ट करके इन्वेस्टर्स को सही बातें ना बताए। इन्वेस्टर्स हमेशा एक्सपेक्ट करते हैं कि यार मीटिंग ली जाए और मीटिंग में सारी चीजें क्लियर बताई जाएं, तो वो सारी जानकारी लेकर के हैप्पी फील करेगा, वो फील करेगा कि हाँ यार सही दिशा में जा रहे हैं, सही डायरेक्शन में जा रहे हैं, जहां पैसा मैंने लगाया है वो वेस्ट नहीं हो रहा है। तो company should call meetings, should call meetings of investors and provide information about the business. Information देना चाहिए, proper notices of meeting should be sent. ऐसा नहीं कि, अ, कल मीटिंग है आज तुम उनको कॉल करके बता रहे हो, नोटिस प्रॉपरली आपको जो है वो सेंड करनी है। In period of crisis investors should be taken into confidence. कभी भी कोई प्रॉब्लमैटिक सिचुएशन आ गई है, क्राइसिस सिचुएशन है, बहुत मंदी का माहौल है, बहुत प्रॉब्लम्स आप फेस कर रहे हैं, ऐसे में भी इन्वेस्टर से कुछ छुपाना नहीं है, ट्रांसपेरेंट रहना है और उन्हें कॉन्फिडेंस में लेना है कि देखिए क्राइसिस का सिचुएशन है लेकिन हम सक्षम हैं, हम इसे संभाल लेंगे। कॉन्फिडेंस रखिए, आप उनको कॉन्फिडेंस देंगे तो वो आप पे कॉन्फिडेंस रखेंगे। Factors responsible for failure should be known to the investor also. अगर कोई कमी रह गई है, कहीं फेलियर मिला भी है तो वो फेलियर क्यों मिला है वो भी आपको पता होना चाहिए और आप इन्वेस्टर्स को वो बता दीजिए। इस तरह से अगर आप प्रॉपर मीटिंग्स कंडक्ट करेंगे तब भी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आप निभा लेंगे। आखिरी पॉइंट की बात करें तो पी से आता है Proper Disclosure Of Information. वो बिजनेस जिसकी बुनियाद झूठ से शुरू होती है वो खत्म बहुत बुरी तरह से होता है। तो हमेशा याद रखिए, इन्वेस्टर्स जिन्होंने आप पे भरोसा दिखाया है, जिन्होंने आपको पैसे दिए हैं, एज अ बिजनेस हाउस आपकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आपको उन्हें प्रॉपर इंफॉर्मेशन हमेशा देनी है। बैलेंस शीट आपको हमेशा क्रिस्टल क्लियर रखनी है, true and fair books of accounts maintain करने हैं और उन्हें हमेशा टाइम टाइम पर प्रॉपर इंफॉर्मेशन देनी है ताकि उन्हें पता चले एसेट्स कितने हैं, लाइबिलिटीज कितनी है, प्रॉफिट कितना हो रहा है, लॉस कितना हो रहा है। Management should present full and factual information to investors. They should get regular reports, circulars and statement of profit. The financial performance of the company must be provided, must be provided correctly so that prospective investors can take right decision to invest in future. All this will ensure them that the investment is safe. उनको एहसास हो जाएगा ना इसी से कि यार ये सब क्लियर है, ऐसा ऐसा है, कंपनी का अभी सिनारियो ये है, कंपनी पोजीशन ये है, इस प्रकार से अगर मैं इन्वेस्टमेंट आगे भी करना चाहूं तो इसमें कर सकता हूं। फ्यूचर डिसीजंस लेने में भी उसे आसानी होती है। उम्मीद करता हूं दोस्तों इन्वेस्टर्स के प्रति जो भी डिसीजंस थे, जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज थी बिजनेस हाउसेस की, वो आपको समझी होगी। छह पॉइंट का छोटा सा आंसर अभी हमने कंप्लीट किया है। आसान से छह पॉइंट्स दोस्तों, सिंपल से छह पॉइंट्स।
Maintain transparency, maintain solvency, इसके अलावा Return On Investment, एच से Handling Grievances, फिर पी से दो points, Proper Conduct Of Meetings and Proper Disclosure Of Information. उम्मीद करता हूं दोस्तों मिस्टर एचपी के माध्यम से, जी हां मिस्टर एचपी के माध्यम से आपको पूरा आंसर जो है रिस्पॉन्सिबिलिटीज का समझ आ गया होगा। यस, रिस्पॉन्सिबिलिटीज का ये आंसर अगर आपको समझ में आ गया तो जरूर इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर यहां तक देखा है तो अपना प्यार जरूर बरकरार रखिएगा, शेयर कीजिएगा ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स तक। हम ऐसे ही वीडियोस लगातार आपके लिए लेकर आते रहेंगे। मिलेंगे फिर एक बार कुछ और नए वीडियोस के साथ, तब तक के लिए do like, share and subscribe.